मध्य प्रदेश के अंदर नरेंद्र मोदी छाती ठोक ठोक करके गारंटी पर गारंटी दे रहे थे, लेकिन किसको दे रहे थे? सामने तो कुर्सियाँ खाली पड़ी हुई थी। आज मध्य प्रदेश में नरेंद्र मोदी मौजूद थे और मध्य प्रदेश में जब वो गारंटियाँ दे रहे थे, छाती ठोक रहे थे, तो उस वक्त में कुर्सियाँ खाली पड़ी हुई थी। ये दो वीडियो मैं आपको दिखाऊँगा, एक वीडियो जिसमें नरेंद्र मोदी छाती ठोक रहे हैं और दूसरी वीडियो जिसमें सामने कुर्सियों पर लोग ही नहीं हैं, कुर्सियाँ खाली पड़ी हुई हैं। ये दोनों वीडियो तो आप देखिए ही देखिए, इसके साथ साथ एक बड़ी खबर, बड़ी खबर मैं आपको दिखाता हूं। बड़ी खबर जो है वो आप देखिएगा और किस तरह से हालत है, कैसी हालत है। नरेंद्र मोदी आज पांच लाख के उपचार की गारंटी दे रहे हैं, लेकिन आप ये देखिएगा कि 25 दिन बालासोर हादसे के बीत चुके हैं, 25 दिन, लेकिन अभी तक इक्यासी शवों की पहचान नहीं हो पाई है और उनको 60 कंटेनर, 60 शव जो है वो कंटेनर में डाल करके रखे हैं, क्योंकि कई कई दावेदार हैं उसके। पुरानी खबर नहीं है, 30 जून की खबर है, कल की खबर है। एक तरफ जो है नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी जो है वो गारंटी दे रहे हैं और वो कह रहे हैं कि 5 लाख उपचार की गारंटी हम देते हैं, लेकिन दूसरी तरफ उन्हीं की सरकार, केंद्र सरकार जो है वो इतना भी नहीं करवा पा रही है कि रेल हादसा हुआ है और उस हादसे के अंदर जो लोग मरे हैं कम से कम उनको उनके लोगों तक, उनके घरों तक तो पहुंचा दे। इतना भी नहीं हो पाया और शायद यही वजह है कि लोग जो है वो यकीन नहीं कर पा रहे। पहले तो आप वीडियो सुनिए जिसमें नरेंद्र मोदी जो है वो छाती ठोक करके गारंटी दे रहे हैं, उसके बाद खाली कुर्सियों की वीडियो मैं आपको सुनाता हूं। ये वीडियो आप सुनिए,
इस देश में कभी भी किसी गरीब को पांच लाख रुपया की गारंटी किसी ने नहीं दी। ये मेरे गरीब परिवारों के लिए ये भाजपा सरकार है, ये मोदी है जो आपको पांच लाख रुपए की गारंटी का कार्ड देता है।
छाती ठोक रहे हैं ये मंच, और ये तस्वीर जो है, ये आप तस्वीर, ये मैंने स्क्रीनशॉट लिया है मोदी की इसी वीडियो के अंदर आप देख लीजिए, पीछे कुर्सियां आपको खाली दिख रही है और कैमरा कितना क्लोज करके दिखाया गया है। कैमरा एक तरफ तो नरेंद्र मोदी का यहां पर है और दूसरी तरफ कैमरे का जो फोकस है वो चार आदमियों के ऊपर है, केवल केवल चार आदमियों के ऊपर है। चार आदमी जो है इसमें दिखाई दे रहे हैं, इससे पीछे की कुर्सी यहां पर ही खाली आपको दिखाई दे रही है। देखिए मैंने कोई एडिट नहीं किया, ये नीचे जो फोटो ली है ये सेम यही फोटो है और मैंने कोई एडिट इसमें नहीं किया है। ये नरेंद्र मोदी को आप देखिए, नरेंद्र मोदी से कैमरा सीधा भीड़ पर जाता है, लेकिन भीड़ पर केवल चार आदमी दिखाए जाते हैं। बड़ा कैमरा क्यों नहीं दिखा रहे भैया? पीछे पैन करके पूरा व्यू क्यों नहीं दिखा रहे हैं?
सुनिए, मोदी से कैमरा डायरेक्ट यहाँ पर भीड़ पर आया, भीड़ पर केवल चार लोग, और दोबारा कैमरा जो है फिर वापस मोदी के पास चला जाएगा, यही चार लोग जो है नजर आते हैं। अब देखिए यहाँ पर खाली कुर्सियाँ,
समर्पित म्यूजियम बनाए जा रहे हैं। इन प्रयासों के बीच हमें पहले की सरकारों का व्यवहार भी भूलना नहीं है, जिन्होंने दशकों तक देश में सरकार चलाई।
वहाँ मोदी बोल रहे हैं, ये खाली कुर्सियाँ क्यों है आखिरकार? और अगर ये खाली कुर्सियाँ, ये ये ट्वीट जो है वो किया है कांग्रेस के कमलनाथ के जो मीडिया एडवाइजर है उन्होंने ट्वीट किया है पीयूष ने, और उन्होंने लिखा है मध्य प्रदेश की डबल झूठ की सरकार ने ऐसी बद पिटवाई की शहडोल में प्रधानमंत्री जी की खाली कुर्सियों को भाषण देने को मजबूर हो गए। मामा जी पीएम आपको मन से माफ नहीं कर पाएँगे। अब चलिए मैं इस बात को देखना चाह रहा था कि हो सकता है कि भाई ये तो कमलनाथ की मीडिया एडवाइजर हैं, तो हो सकता है कि कोई स्पेशल इधर उधर से जो है वो वीडियो कहीं से चोरी छुपे बनवा दी हो। और अक्सर पार्टियाँ जो है वो एक दूसरे के विरुद्ध ऐसा ही करती हैं, कांग्रेस बीजेपी के खिलाफ करती है, बीजेपी कांग्रेस के खिलाफ करती है। अब वो बात अलग है कि अगर कांग्रेस की रैली में लोग आएँगे तो नहीं बन पाएगी वीडियो, लेकिन अगर बीजेपी की रैली में लोग नहीं आएँगे तो वीडियो बन पाएगी। अब ये तस्वीर तो कुछ नहीं कह सकती है, ये तस्वीर तो नरेंद्र मोदी का इस पाँच लाख इलाज का जो गारंटी वाली बात है उस वीडियो में दिखाई दे गया कि केवल कैमरा जो है नरेंद्र मोदी पर रहता है और कैमरा फिर उसके बाद जब लोगों के ऊपर आता है तो केवल चार लोगों के ऊपर कैमरा आता है और उसमें भी खाली कुर्सियाँ हैं। तो इसका मतलब यह हुआ कि हाँ कुर्सियाँ खाली थी, और अगर कुर्सियाँ खाली नहीं होती तो कैमरा जो है वो ऐसे नहीं होता, कैमरा ड्रोन शॉट लेता है, पीछे करके जूम, जूम आउट करके जो है वो कैमरा लेता है। लेकिन ये तस्वीर जो बता रही है। अब बड़ी खबर पर जो है बात करिए, और बड़ी खबर जो है ये है, शर्मनाक खबर है, शर्मनाक खबर है किसी भी सरकार के लिए। 25 दिन बीत चुके हैं बालोर हादसा की। ये भास्कर ने जो है वो बहुत अच्छे तरीके से जो है ग्राउंड रिपोर्ट की, उसके आधार पर ही खबर है। 30 जून की खबर है, तीस छह कल की खबर है, पुरानी खबर नहीं है। बालासोर हादसे के 25 दिन बाद में भी इक्यासी शवों की पहचान नहीं है। केमिकल डाल करके 60 शव कंटेनर में रखे एक बॉडी के कई दावेदार हैं। अब हालत क्या हो गई है वहाँ पर? हालत ये हो गई है कि ये 25 दिनों से जो है वो अपने बेटे को कोई ढूंढ रहा है, दोस्तों के साथ तिरुपति गया था, बेंगलुरु हावड़ा एक्सप्रेस से घर लौट रहा था, जो 2 जून की रात 8 बजे पता चला कि ट्रेन का एक्सीडेंट हो गया है। हॉस्पिटल से किसी हॉस्पिटल से फोन कर किसी ने बताया कि वो कटक के हॉस्पिटल में है। अस्पताल पहुँचे पर बेटा नहीं मिला, फिर भुवनेश्वर गए, पता चला कि उसकी डेड बॉडी कोई और बिहार ले गया, अंतिम संस्कार भी कर दिया।
ये एक मां बाप का दर्द है। उनका बेटा जो है वो गया था तिरुपति बालाजी और तिरुपति बालाजी से जो है वापसी आ रहा था, और वापसी जब आ रहा था तो फिर पता चला कि आपके बेटे का उधर उधर ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हो गया। घर से दौड़ करके गए तो पता चला उसका तो बिहार बॉडी भेज दिया है। कुछ लोगों के साथ में तो ये हो रहा है, कुछ लोगों के साथ ये हो रहा है कि मिल ही नहीं पा रहा है। ये आप दूसरी खबर देखिए, ये है श्रीकांतो राय और ये कहते हैं कि मोबाइल में बेटे की फोटो दिखाते हुए एक बार में पूरी बात कह जाते हैं कि हादसे की तारीख पंद्रह दिन बाद बेटे की शादी थी, ये नहीं हुआ होता तो शादी हो चुकी होती, पर अब वो बेटे की डेड बॉडी के लिए परेशान है। श्रीकांतो अकेले नहीं हैं। दो जून को ओडिशा के बालासोर में हुए ट्रेन हादसे में मारे गए दो सौ बानवे लोगों में से इक्यासी की अब तक पहचान नहीं हुई है। इनके शव भुवनेश्वर के कैंप एम्स में कैंपस में रखे हुए हैं। मोर्चरी में जगह नहीं थी, इसीलिए साठ शव कंटेनर में रखे गए हैं। इनके डीएनए सैंपल भी दिल्ली भेजे गए हैं। पच्चीस से ज़्यादा दिन हो गए हैं पर रिपोर्ट नहीं आई है। वजह ज़्यादातर लोग तंबाकू खाते थे, दांत में दांत पर तंबाकू की परत होने से उनके टिश्यू निकालने में दिक्कत आ रही है। ये एक वजह है, बहुत सारी वजह है वहां पर। और ये कंटेनर है, ये ट्रक वाले जो कंटेनर होते हैं, इन ट्रक वाले कंटेनरों के अंदर जो है वो डेड बॉडी को रखा हुआ है और लोग जो है वो इंतजार कर रहे हैं। एक तरफ नरेंद्र मोदी कह रहे पांच लाख रुपए जो है, पांच लाख रुपए का उपचार की गारंटी वो पहले किसी ने नहीं दी, हमने दी। बिल्कुल सही बात नरेंद्र मोदी जी की, लेकिन बात ये गलत है क्या? बात ये क्यों हो रही है? आप उपचार की गारंटी तो छोड़िए, उपचार तो आदमी जैसे तैसे करके जो है वो गरीब के पास में होगा, ठीक है, नहीं होगा तो मांग लेगा, उधारा ले लेगा, किसी को कुछ बेच करके ले आएगा, लोन दे करके ले आएगा, गिरवी रख करके ले आएगा। लेकिन जिसका मर गया उसकी डेड बॉडी तक आप नहीं दे पा रहे हैं। और कम दिन नहीं है, पच्चीस दिन हो चुके हैं साहब। ज्यादा से ज्यादा दो दिन, चार दिन, पांच दिन होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा। कम से कम जिसके घर से कोई चला गया है उसको यह तो बताओ कि तुम्हारा ये था, उसका एक हाथ है तो हाथ दे दो, पैर है तो पैर दे दो, कुछ तो बता दो उनको। कोई तो सिस्टम सरकार बनाए। क्या वो लोग ऐसे ही सालों तक धर दर दर भटकते रहेंगे? पता ही नहीं चलेगा उनको क्या। और ये जो पता चल रहा है कि फलां का बेटा जो बिहार चला गया, बिहार में अंतिम संस्कार हो गया, तो कैसे उसको जो है वो अंतिम संस्कार ही हो गया तो उसका क्या? फिर तो यह है कि जो कागजों में लिखा है बस उसी को मान करके घर लौट जाओ।
सवाल अब बहुत सारे हैं। सवाल अब बहुत सारे ये हैं कि पीड़ितों के लिए बिना वेलकम के लिए बना वेलकम सेंटर इंक्वायरी से पहले सीबीआई के सवाल जवाब। अब हालत यह है कि वहाँ पर एक तरफ़ तो जो है जो माँ बाप आ रहा है वो अपने बच्चे के लिए जो है वो, या उसके कोई किसी का बच्चा आ रहा है तो उसके पिता के लिए, ना जाने परिवार में कौन किस तरह से है। कोई माँ आ रही होगी वो अपने बेटे के लिए है, कोई पत्नी आ रही होगी वो अपने पति के लिए है। तो वो एक तरफ़ तो जो है दर दर भटक रहे हैं, एक तो वैसे ही माथा खराब, ऐसे ही एक तो दिमाग में जो है पूरे दिन दर्द होता होगा, सर में दर्द होता होगा, और दूसरी तरफ़ जो है वो तो मिल नहीं रहा, सीबीआई के सवाल जवाब और चल रहे हैं। तो सवाल अब ये सीधा सा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो बात को कह रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कम से कम इन लोगों का तो ढंग से उपचार करवा दें। उपचार यानी ये कि इनका तो कम से कम इतना करवा दें कि इनको इतना बंदोबस्त हो जाए कि ये लोग अपने लोगों को लेकर के वो जैसे भी थे, जिस तरह से भी थे, उनको जो भी मिला उनको लेकर के तो चले जाएँ। और ये इतना सा काम जो है वो सरकार नहीं करवा पा रही है। साठ लोगों की, इक्यासी लोगों की, अस्सी लोगों की पहचान जो है वो सरकार नहीं करवा पा रही है। किसी की शादी होनी थी पंद्रह दिन बाद, किसी का बच्चा कहीं गया था, और ये चीज जो है वो क्या कहती है, देखिए ये चीज जो है वो साफ तौर पर सरकार की सिस्टम की नाकामी को दर्शा रही है। ये चीज जो है साफ तौर पर बता रही कि हाँ, अगर सरकार सिस्टम की नाकामी नहीं होती तो ये हाल नहीं होता। एक तरफ तो नरेंद्र मोदी यहां पर छाती ठोक रहे हैं कि पांच लाख का मुफ्त इलाज, मुफ्त उपचार, लेकिन दूसरी तरफ जो है उपचार तो छोड़िए, शव भी नहीं मिल पा रहे हैं। दर्दनाक है ये, ये वाकई दर्दनाक है। इससे दर्दनाक और कुछ नहीं हो सकता। धरती पर इससे बड़ा बोझ और कुछ नहीं हो सकता। वो माँ-बाप या वो जो बच्चा या वो जो पत्नी जो अपने पति के लिए आई थी, जो अपने बेटे के लिए आया था, जो अपने बाप के लिए आया था, जो अपनी मां के लिए आया था, वो उस परिवार का सदस्य वो वापस घर नहीं जा पाएगा, क्योंकि वो इसी वहम में रहेगा कि आज नहीं क्या पता दो दिन बाद पता चल जाए, दो दिन नहीं क्या पता चार दिन बाद पता चल जाए। वो इसी वहम में चक्कर पर चक्कर काटता रहेगा, वो इसी वहम में उस डॉक्टर को देख करके उसकी गाड़ी की तरफ दौड़ेगा, उस अधिकारी को देख करके उस अधिकारी की तरफ दौड़ेगा कि कैसे भी करके मेरे को जो है मेरे पिता से जो है मेरे पिता की डेड बॉडी दे दो। उपचार की तो छोड़िए साहब, आप डेड बॉडी तक का जो है वो सही से उनको जो है वो विस्तारण नहीं करवा पा रहे। इससे ज्यादा क्या कहें, इससे ज्यादा सरकार के लिए शर्मनाक और क्या हो सकता है। लेकिन फिर भी सरकार कह रही है साहब बिंदास होकर के कि हां कोई दिक्कत नहीं है, और शायद यही वजह है कि सरकार जब बिंदास होकर के आराम से चुनाव प्रचार प्रसार में लग जाए, बालासोर के लोगों को भूल जाए, मणिपुर के लोगों को भूल जाए, तो लोगों को फिर कुछ याद आता है और लोग फिर सोचते हैं और लोग बताते हैं कि हाँ साहब, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा है जो आप छोड़ रहे हैं और उसकी वजह से लोगों में गुस्सा है। तो बहरहाल बहुत बड़ी खबर है। एक तरफ नरेंद्र मोदी, भाजपा, टीवी, गोदी मीडिया, वो सब कुछ दिखा रहा है कि मोदी की बम बम हो रही है, मोदी का जलवा जलाल है एकदम से। लेकिन दूसरी तरफ जो जमीनी सच्चाई है वो बहुत कड़वी है, वो बहुत तीखी है, वो बहुत डरावनी है, वो बहुत डराने वाली भी है, वो बहुत डरावनी है। और इस तरह की सच्चाई है कि उसको आदमी हजम नहीं कर पा रहा है। तो बहरहाल शेयर करिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए, बहुत बड़ी खबर है। इस खबर को टीवी पर जगह नहीं मिलेगी, इस खबर को शायद किसी और चैनल ने भी नहीं उठाया होगा, इसलिए शेयर करिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए और इस खबर को लेकर के आपकी जो भी राय है वो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, ताकि और लोग भी पढ़ सकें, और लोग भी समझ सकें, और लोगों के दिमाग की खिड़की भी खुले। धन्यवाद।